Welcome students, हम बात करेंगे problem की, जो के related है, scalar product of two vectors. हमारा question है कि if a vector is equal to 3i plus 4j minus k, v vector is equal to i minus j plus 3k and c vector is equal to 2i plus j minus 5k, then find a part है जिसमें हमने a dot b, मतलब dot product या scalar product फाइंड करना है a और b vectors का और जो second है हमारा, उसमें हमने a जो है हमारा पस वेक्टर, इसका dot product लेना है या scalar product लेना है किसके साथ, b plus c vector के साथ, सबसे पहले हम a part की बात कर लेते हैं, ठीक है जी, इसमें देखें हमने a vector multiply करना है b vector से, लेकिन dot product में, ठीक है, जैसे कि हमने dot product को define किया हुआ है, और components के हिसाब से में से इनका product लूँगा, ठीक है जी, तो यहाँ पर पहले a vector के components, जो मतलब हम यू कह सकते हैं, x component, y component और z component जो के इन दी direction of i, j and k vectors आएंगे, यहाँ आगे है, dot i minus j plus 3k, ठीक है जी, अच्छे, अब देखें, जो dot product है, जो हमारे पास इसता से define होती है, a dot b, कि a vector magnitude, b vector magnitude, ठीक है, इनका product, cause of cosine of theta, angle between them, तो angle theta जब 0 होता है, तो cos theta 1 होगा, मतलब, cos 0 1 होगा, और dot product जो है वो, हमारे पास a और b जो नमबर है, मतलब, a vector की magnitude, b vector की magnitude से multiply हो जाएगी, ठीक है, components में हम यू कहते हैं, का i dot i जो है, वो 1 के equal होता है, i dot j 0 के equal होता है, ठीक है जी, i vector का i vector से अगर dot product लिए, यह scalar product 1 होता है, लेकिन i dot j, और, बलकि इसको मैं यू लिख देता हूँ, कि यह 0 के equal होगा, और इसी तरह i dot k भी, ठीक है, सेम इसी तरह आप, जो हमारे पास, वो vector जो आपस में perpendicular है, उनका dot product 0 होता है, तो अब देखें, इसमें a dot b, जो है, क्या बनेगा, 3i, जब i से multiply होगा, distributed property के तहत, ठीक है, तब यू मैं इस तरह से कह सकता हूँ, कि यह पहले, इन सारे vector से इसने multiply होना, i minus j plus 3 के से, इसी तरह इसके बाद, जो plus 4j है, इसने भी इन सारे vectors, मतलब यह जो सारे components हैं, in the direction of i, j, and k, unit vectors, इन से multiply होना है, ठीक है, और इस तरह minus k ने भी इन तमाम से multiply होना है, ठीक है, अब जिसमें के perpendicular जो vectors होंगे, उनका dot product 0 होता जाएगा, जैसे i dot i, जब यह से multiply होगा, तो 3 into i dot i आजाएगा, ठीक है, लेकिन जब 3 minus 1 से multiply होगा, minus 3, यहाँ पे आजाएगा i dot j, ठीक है, जी, और इसे प्लस 3, तरह 9, और यहाँ पे आजाएगा i dot k, ओके, तो same अब यहाँ भी होगा, ठीक है, 4, और j dot i 0 के एकपल, जैसे बैसे जिरो लिख रहाँ होगा, ठीक है, मैं भी दिन को भी 0 लिख दूँगा जो आपसे प्रपेंडिकुलर है, यह माइनस 4 j dot j आएगा, जो के 1 के एकपल होता है, j dot j, और आगे आएगा 12 into 0, ठीक है, माइनस इसी तरह k, k dot i, यह 0 हो जाएगा, ठीक है, 1, 1, 0, 1 होता है, लेकिन k dot i, 0 होता है, इसी तरह प्लस 1 into k dot j, 0 के एकपल, और इसी तरह k dot k, जो है, माइनस 3 k dot k आजाएगा, k dot k, ठीक है, अब इसको मज़ी सिंप्लिफाइ कर लेते हैं, तो यह 3 into 1, माइनस यह 3 into 0, प्लस 9 into 0, प्लस 0, माइनस 4 into 1, प्लस 0, 12 0 से मिल्टिप्लागा 0, माइनस 0, बलके प्लस 0 ही हो जाएगा, माइनस 1 0 से मिल्टिप्लागा 0 हो गया, प्लस 1 0 से मिल्टिप्लागा 0 हो गया, और माइनस 3, k dot k is 1, अब इसमें अगर मज़ीद देखें आप तो यह हमारे पास बन जाएगा, 3 यह 0, यह 0, यह 0 माइनस 4 माइनस 4 और माइनस 3 तो यह माइनस 3 से चैंसल आजएगा माइनस 4 तो A.B जो डॉट प्रड़क्ट आ रहा है हमारे पास इन वेक्टर्स का अपस में स्केलर प्रड़क्ट इसलिए इसको स्केलर भी आजएगा यह एक रियल नमबर है स्केलर है ठीक है इसलिए हम कहेंगे और यह माइनस 4 आजएगा है अब आप इसे रीचेक कर सकते हैं आप इसे दोबारा कल्कुलेशन करें देखें इसमें कोई अगलती है या कोई बात आप मज़ीद इसमें देखना चाहते हैं तो आपको मिल जाएगी इसी तरह अब हम A का डॉट प्रोड़क्ट लेंगे B प्लस C से ठीक है जी क्वेस्चन मैं यहाँ पर लिख देता हूँ के A का डॉट प्रोड़क्ट लिया जाएगा B प्लस C से चले जी अब इनकी वैल्यूज को लिखते हैं A वेक्टर जो है इसको लिख दिया वेने यहाँ पर चले जी A वेक्टर आगया ब्रैक्ट्स पुट कर लेते हैं और B प्लस C वेक्टर B और C दोनों को एड़ करना हमने है तो पहले में B वेक्टर लिखूंगा ठीक है यह B वेक्टर आगया प्लस पॉजिटिव साइन हम लगाएंगे और अब हम C वेक्टर लिख लिख लेते हैं जो के यह है इसके मतलब कंपोनेंट्स लिखेंगे X, Y, Z जारी बात हमें डिरेक्शन भी साथ साथ लिखनी है वेक्टर है तो तो अब इसमें पहले अडिशन होगी यह 3I प्लस 4J और माइनस के यह अज़ इस ठीक है अब यह देखें I और 2I 3I आजएगा इसी तरह माइनस जे प्लस जे यह कैंसल हो जाएंगे 0J तो यहाँ पे हम लिख सकते है प्लस 0 टाइम J और प्लस 3K और माइनस 5 के तो माइनस 2K यूनिट वेक्टर आजएगा यह डॉट का साइन है अब सिंपल 3I जो है वो I I से मिल्टिप्ला तो 3 3 से मिल्टिप्ला के 9 और I डॉट आए आजएगा ठीक है बाकी मैं नहीं लिख रहा हूँ चूके वो 0 होते है इसना प्लस 4 मिल्टिप्ला है बस 0 वो 0 हो जाएगा और J डॉट J आजएगा यहाँ पर J डॉट J और इसी तरह से माइनस 1 और माइनस 2 मिल्टिप्ला के प्लस 2 और K डॉट K और यह आप जानते हैं कि यह दोनों सेम वेक्टर्स हैं के दरम्यान 0 डिग्री का एंगल बन रहा है इसलिए इनका डॉट प्रोड़क्स 1 के एक्वल है यहाँ पर भी 1 आजएगा यहाँ भी 1 आजएगा और यहाँ भी 1 आजएगा यह बन जाएगा जी 9 प्लस 0 प्लस 2 जो के बन जाएगा इक्वल टू 11 के इसलिए से यह हमने जो है स्केलर प्रोड़क्स फाइंड किया गिवन वेक्टर्स का जो जिस तरह से जिस तरतीब में हमें कहा गया था अब आपकी एक असाइन्मेंट आप ऐसा कीजिए कि आप A का डॉट प्रोड़क्स ले लें B माइनस C वेक्टर से ठीक है और अपने अंसर को आप देखें कि वो क्या आता है उसको चेक पी कीजिएगा आप